वीवर्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज हम बनाएंगे यह मिल्क पाउडर से परफेट गुलाब जामून की रेसेपी और यहां पे मैं ने वीडियो में बहुत सरे टिप्स शेयर किये हैं जिसको आप फॉलो करके इस तरह से सॉफ्ट जूसी गुलाब जामून बना सकते हैं तो आप भी इस तरह से बना सकते हैं घर पे आसानी से और अगर आप इस तरह से सॉफ्ट जूसी गुलाब जामून आपके बनके रेडी हो जाएंगे बिना किसी मिस्टेक के तो यहां पे देखिए मैं इसको कटकर के भी दिखाती हूँ यह कितना अंदर से जूसी बना है द देख लेते हैं यहां पे मैंने एक कप मिल्क पाउडर ले लिया है यह रेंबो का मिल्क पाउडर है आप किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर यूज कर सकते हैं और वन फोर्थ कप मैंने यहां दूद लिया है यह रूम टेंपरेचर पे दूद है हमें दूद जादा ठंड या गरम नहीं लेना है नॉर्मल रूम टेपरेचर का दूद लेना है और दूद यहां पे आपको जादा भी लग सकता यह डिपेंड करता है कि आप किस ब्रैंड का मिल्क पॉडर यूज कर रहे हैं और यहां पे मैंने दो छोटा चमच जो है घी ले लिया है और तीन बड़े चमच यहां पे मैदा ले लिया है और एक छोटा चमच यहां पे मैंने बेकिंग पॉडर ले लिया है हमें बेकिंग सोड़ा का यूज नहीं करना है और देड़ छोटा चमच यहां पे मैंने बारिक वाली सूजी ले लिया है बेकिंग पॉडर लिया है बेकिंग सोड़ा का एड़ कर देंगे मिल्क पाउडर में मैदा डाल दिया मैंने बेकिंग पाउडर भी इसी में हम डाल देंगे और यहां पे जो मैंने देड़ छोड़ा चमस सुझी रखा था इसे भी हम डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह ड्राइ इंग्रीडियंस को हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे अब यहां पर जो मैंने घी लिया था इसको हम डाल देंगे घी जो है अच्छे से मिक्स करना है ताकि यह पूरे मिल्क पॉर्टर में equally डिस्ट्रिबूट हो जाए यहां पर इस तरह से मिक्स कर लिया अब हम यहां पर अपने हाथ से प्रेशर करेंगे तो यह पूरा स्टिफ हो मतलब हाड हो जाएगा यह सब फिंगर के helps से इसको जैंको छस्क फोल्ड करें इस तरह से यहां धेचे यहां यहां पर मैं जब तक हम चुग से अंचे Melbourne ल्याटी कर लेता हैं यहां पर मैंने शुगर सिर्प के लिए दो कप चीनी के लिए हम दो कप पानी आड़ करेंगे इसमें जितना हम चीनी लेंगे उतना ही हम पानी आड़ करेंगे इसमें और इसको वाई होने के लिए छोड़ देंगे देख है वीवर, शुगर सीरप हमारा रडी हो गया है, चीनी बेच, हमें जो चाशनी बनाना है, उसे जो है, हमें एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, इसको हमें इस तरह से देखें, चिपचिपा बनाना, यह देख रहे हैं यहां पर चमच में, इस तरह से यह चिपचिपा ह हो जाएंगे और हमें इस तरह से ही टेक्शिर होना सबसे इंपॉर्टेंट है कि शुगर सिरप का टेक्शिर परफ्रेक्ट होना चाहिए तो अब हम यहां पर गैस बन कर देंगे और मैंने यहां पर तीन एलाइची लिया था इसको मैं इसी में डाल दूंगी यहां पर मैंने लेमन ले लिया है इसके साथ से आठ बुन जो है हम इसमें डालेंगे इस सिरप में और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम और इसको कवर करके रब देंगे ढ़कते मिनट्स हो गया है भी बस यहां पर डो हमारा रेडी हो गया है अब हम इससे गुलाब जामून के बॉल्स बनाना स्टार्ट करेंगे यहां पर अगर आपको लगे कि डो ज़रा हाड है तो आप दो से तीन चमच और दू दाट कर लें और हम यहां पर एक नेमू के साइस का ए अब यहां पर मैंने गरम होने पर रख दिया था अब हम चेकर लें हमें जादा ऑई गरम नहीं करना है अगर हम होट गुलाब जाओन को टालें तो यह क्रैक होके तूड जाएंगे तो इन आपको हमें नॉर्मल गरम करना है यहां देखे एक छोटा सब मैं डो डालक देखत कर लेना है यहां देखे धीरे-धीरे बड़्बल और ऊपर आए है यहां देखे यह तो बाव जामुन को अपने ही जाद रख दू है यingly गुमा देए काँ लोग गुलाब जामुन पलटी कर ओ आए रहा है अड़िक भिलाब जामुन के मौमल हो पलटी कर नहीं। लुपा वह बना रहा है permettre छुआ निजिनाल 0 तीनाना यह देखेंड्ट श्रहान। और गुलाब जामून इसी तरह से बना के हमें फ्राइ कर लेना है तो अगर आपका डो जादा ड्राइ हो जाए तो आप उसे अच्छे से थोड़ा सा और दूद मिला ले और उसको अच्छे से बॉल बना ले विदाउट एनी क्रैक्स तब जाके आप इतने अच्छे से गुला जाब जाओन अच्छे से गुल्डेन व्रांग हो गया है तो हम इसे निकाल लेंगे और डायरेक्ट जो है फटाफट से डाल देंगे और याद रखे चाष्णी जादा उबलती भी नहीं होनी चाहिए नॉर्मल गरम होनी चाहिए चाष्णी चाष्णी सिर गरम होना पर इस शाष्णी में सब गुलाब जामून को डाल दोंगी और हम इसे ढपके रख देंगे और नेक्स्ट हम बैच बनाके इसमें फिर से आट कर लेंगे यहां पर मैंने सारे गुलाब जामून को बनाके शुगर सिरफ में डिप कर दिया है अब हम इसे दो घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि सारा सुगर सिरफ अफजब कर लें उसके बाद हम इसे सब कर लेंगे यहां दो घंटे हो चुके हैं और सारा सुगर सिरफ ऑच्छ दे सोक हो चुका है और यह परफेक्ट गुलाब जामून बनके रडी हो चुका है तो आप भी इस तरह से इस परफे टिफ्स और ट्रिक के साथ अब आराम से घर पे बिना किसी मिस्टेक के आसानी से घर पे इस तरह के सॉफ्ट और जूसी इगलाब जामून बना सकते हैं मिल्क पॉर्टर के साथ तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइब सब्सक्राइब और शेयर माई चैनल मैं मिलूगी नेक्स वीडियो में अल्ला हाफीज